जब तक है बाकी सीने में दम, गाएंगे ऐ जालिम वापस जाओ जाओ जाओ। फिर लहराएगी लाल गगन में तेरे इरादों की राख, वापस जाओ। कब तक झेलेंगे ये काली रातें, घोर ढकेंगे तुम्हें, वापस जाओ जाओ जाओ। कूचे कूचे से गूंजे हैं नारे, ऐ जालिम वापस जाओ जाओ जाओ। कूचे कूचे से गूंजे हैं नारे, ऐ जालिम वापस जाओ जाओ जाओ।
आज हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों में जो सड़क पे उतरे हुए लोग हैं वो किसी राजनीति के लोग नहीं हैं, ये हिंदुस्तान के आम नागरिक की आवाज है सड़कों पर।
जैसा कि अब आप देख सकते हैं कि सबसे पहले protest ही यूनिवर्सिटी से शुरू हुआ। क्यों शुरू हुआ? क्योंकि हम लोग पढ़े लिखे थे, हम जान गए थे कि NRC क्या है, CAA क्या है, क्यों इसमें इसको हम विरोध कर रहे हैं, क्यों ये खराब है हमारे लिए, इससे हमें क्या क्या नुकसान होने वाला है। तो इस तरह के protest ना हो, ये हमें आप भड़काते रहें और हिंदू फसाद करवाते रहें, बल्कि हमारे देश की तो ये खूबसूरती है कि यहाँ तरह तरह की संस्कृतियां हैं, तरह तरह के मजहब के लोग रहते हैं, तरह तरह की जातें यहाँ पाई जाती हैं। तो हम क्यों इसको बांटें, क्यों हम इसको एक ऐसा जंग का मैदान बना दें कि hindu muslim की जंग होती रहे? नहीं, हम आपसे जवाब मांगेंगे जो आपने हमसे वादे किए थे।
आज इस देश के अंदर जो आवाम, जो लोग विरोध कर रहे हैं सरकार की नीतियों की, उन सारे लोगों को दबाने की, उन सारे लोगों की आवाज को बंद करने की कोशिश किया जा रहा है। टेन ईयर था, उस टेन ईयर में दो हज़ार चौदह के बाद विकास के बारे में बात किया गया था। आज विकास मुद्दा नहीं है। पांच साल में विकास गया तेल लेने, विकास आज मुद्दा नहीं है। आज आ गया है सिटीजनशिप। लोगों के महंगाई के बारे में बात नहीं होगी, नौकरी के बारे में बात नहीं होगी, शिक्षा के बारे में बात नहीं होगी, स्वास्थ्य के बारे में बात नहीं होगी, बात होगी सिटीजनशिप की।
दीप जिसका महल्लात ही में जले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले, वो जो साए में हर मसलहत के पले, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को, मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता।
अरे N P R से, अरे C A से हम छीन के लेंगे। हम
अपनी बात सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं कि ये C A और N R C है, ये जो भी है ये बिल खारिज करें और इस बिल को डिसमिस करें या फिर खुद इस्तीफा दें।
जो hauz rani की
हमें जीने दें, हमें खुली सांस लेने दें।
दोबारा से
ओके, सारी हिंदुस्तान में सारी पब्लिक का जीना मुहाल कर दिया इस प्रधानमंत्री ने। तमाम दुनिया के युवा मरवा दिए, छात्र मरवा दिए, पढ़ाई नहीं करने दे रहा है। भाई पढ़ाई का भी तो बच्चों का ये नुकसान ही हो रहा है सारा। जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो छात्र पिट रहे हैं, उनकी सारी पढ़ाई बेकार है, उनका नुकसान हो रहा है और आगे जाके इस चीज का उन पर क्या असर पड़ेगा।
आपने कल जे एन यू में क्या करवाया? वो किस बात का protest कर रहे थे बच्चे? इस बात का protest कर रहे थे कि आपने फीस बहुत ज्यादा बढ़ा दी थी। आपने एक, आपने एक पॉलिसी उठाई कि फीस बढ़ा दी आपने जे एन यू की। आपने इतनी फीस बढ़ाई कि बच्चे दे ना सके, पढ़ लिख ना सके। हम गरीब बच्चे हैं, हम कहाँ से पैसा इतना लाएं कि हम पढ़ लिख सकते हैं? आप हमसे ये हमारा हक छीनना चाहते हैं। तालीम एक हमारा हक है, आप हमसे यही छीनना चाहते हैं। अगर हम इस पर आवाज उठाएंगे तो आप हम पर लाठी बरसाएंगे, हम पर गोलियां बरसाएंगे, आंसू गैस बरसाएंगे। क्यों? हमारा जुर्म क्या है? हमारे कानून ने हमें यह हक दिया है आवाज उठाने का। हम शांतिपूर्ण तरीके से अपनी आवाज उठाएंगे, protest करेंगे और हम लड़ेंगे, जब तक लड़ेंगे जब तक आप हार नहीं मानते।
वो गरीब बच्चों के लिए लड़ रहे थे, गरीबों के लिए लड़ रहे थे। मैं कल गई थी एम्स की ट्रॉमा सेंटर में, डेढ़ घंटे उन स्टूडेंट्स और टीचर्स के साथ, उनकी ट्रीटमेंट के साथ रहकर हमारे तमाम साथी जो यहाँ हैं, सब हम लोग थे। और वहां हमने देखा जैसे हिटलर ने किया कि गुंडों को इलाके में तैयार करके जो उनका विरोध कर रहा था उन पर हमला करता था, इसी तरह A B V P ने बाहर के गुंडों को लाकर गुरु शिष्य की संस्कृति R S S B J P कल जे एन यू में दिखा उनकी सच्चाई क्या है। एक लड़के, हम बच्चों को कलम देते, कंप्यूटर देते हैं, यहाँ कलम नहीं, उन्होंने लोहे का रॉड दिया। यहाँ कंप्यूटर नहीं, उन्होंने मोटे लाठी दी। और उसके साथ ऐशी घोष, एक यंग औरत, एक युवती जो प्रेसिडेंट है, उसको टारगेट करके उसके माथे पर मारे। टीचर, एक टीचर उसको मारा। और फिर शाह कहते हैं भैया ये तो हम जांच बिठाएंगे, जो खुद करवाने वाले हैं तुम क्या जांच बिठाओ। हाँ, ताज उछाले जाएंगे, हाँ, तख्त
गिराए जाएंगे,
हम देखेंगे,
लाजिम है कि हम भी देखेंगे।
आवाज दो,
हैं।
आवाज दो, लड़ेंगे लड़ेंगे।
न शायद था पता तुम्हें यहाँ के भाईचारे का, इस खात्मे से फिर करेंगे हम मोहब्बत का ये याराना। तरस भी तुम पर है आता यहाँ के हर हिस्से को, मगर एक तुम ठहरे और तुम्हारा काफिला जो निकला हद से भी ज्यादा, निहायत बेशरम बेगैरत सा। चलो निकालो फिर से हमारे अल्फाजों का गलत मतलब, चलो निकालो फिर से हमारे अल्फाजों का गलत मतलब, कहो फिर से कि हम ही हैं भटकाने के काबिल। चलो फिर से लो बदला हमारे ही अल्फाजों से, कहो फिर से कि हम ही हैं यहाँ के देशद्रोही। क्या ही बोलेंगे तुम्हारी अपनी जुबानें, जिसकी डोर है यहाँ के सपोलों के हाथों में।
जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम करता था वहां सारे भक्त हैं, सारे rss के लोग हैं। ये वो लोग थे जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, चुपचाप बैठे हुए थे। ये कितने खतरनाक है, आप इनको समझ नहीं सकते। ये खामोश बैठे थे दस साल, जैसे गवर्नमेंट जाती है बिल में से बाहर निकलते हैं, अपनी शक्लें दिखाते हैं। इन पे कभी भरोसा मत करना। मैं पहले कहता था कि नहीं, विचारधारा की बात है, ठीक है, उनकी विचारधारा है, तरह तरह की विचारधारा होनी चाहिए, चाहे वो राइट विंग हो, चाहे लेफ्ट हो, चाहे सेंटर्ड हो। लेकिन ये राइट विंग एक विचारधारा नहीं है, ये रूल्स हैं, गुंडे हैं, ये बदमाश हैं, और इनका इनकी बुनियादी जो जड़ है वो झूठ पे है। और हर चीज झूठ के जरिए हमें बताई जाती है कि ये सही और ये गलत है। और सबसे पहली बात, ये इतना झूठ बोलते हैं, इतना झूठ बोलते हैं कि खुद ही उसका शिकार हो जाते हैं।
जे एन यू का स्ट्रक्चर है, उसका स्वभाव है, उसे बचाया जाए। अगर उसे नहीं बचाया जाएगा तो आज के साल, दो साल के बाद वहां उन तबकों के बच्चे नहीं पहुंच पाएंगे। ये जो हमारे समाज की तबकाती संरचना है, इसमें सिर्फ ऊपर के तबके से लोग वहां पहुंचेंगे और नीचे के तबके के लोग वहां से वंचित हो जाएंगे। पैंसठ दिनों से ये लड़ाई चल रही थी। अब जब नया सेमेस्टर शुरू हुआ, उन बच्चों की यूनियन ने कहा कि हम रजिस्ट्रेशन नहीं होने देंगे, और इसके बाद उन्होंने व्हाट्सएप पर आपस में जो मैसेज शेयर किए थे कि कितने बजे पहुंचना है, किस गेट से घुसना है, वो जग जाहिर हो गया, लोगों के सामने आ गया। इसके बाद उन लोगों ने अपनी ओर से किस्सा बुनना शुरू किया। और आप जानते हैं कि जो गोदी मीडिया है, जो इनका बिका हुआ मीडिया है, वो इनके बनाए हुए किस्से चलाने भी लगता है। तो दो टीवी चैनल्स पर मैंने कल देखा कि वो जो उसके पैरेलल स्टोरी चल रही थी वो पेश कर रहे थे, और वो ये था कि ये सारा काम वामपंथी छात्र संगठनों ने किया है और उन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के विद्यार्थियों को पीटा है, उन्होंने rss वालों को पीटा है।
साहब ये स्थिति है और ये जामिया में भी हुआ था, आपको पता है। लेकिन जामिया में जो हुआ था उससे एक फर्क है। जामिया में पुलिस छात्रावास के भीतर और पुस्तकालय के भीतर घुसकर, जिसके लिए उसको वाइस चांसलर का कोई आदेश नहीं था, और आप जानते हैं कि परिसर में पुलिस तभी घुसती है जब वाइस चांसलर की ओर से उसको इजाजत हो। बिना उस इजाजत के पुलिस भीतर घुसी और उसने विद्यार्थियों को मारा पीटा, सर फोड़ दिए उनके, और उनमें से बीसियों को पकड़कर हवालात में ले गई। यहां क्या हुआ? यहां पुलिस बाहर खड़ी रही, अंदर वो सारा तमाशा चलता रहा, और पुलिस से जब दरखास्त की गई कि आप अंदर जाइए और विद्यार्थियों को बचाइए, ये असामाजिक तत्व अंदर घुसकर ये मारपीट कर रहे हैं, तो पुलिस ने कहा कि हमारे पास अभी वाइस चांसलर से इजाजत नहीं है, इजाजत नहीं है। वहां इजाजत नहीं थी, आप घुसकर विद्यार्थियों को पीट सकते हैं। यहां इजाजत नहीं थी, आप घुसकर विद्यार्थियों को बचाएंगे नहीं, आप पीटने के लिए घुसेंगे, आप बचाने के लिए नहीं घुसेंगे।
पाया मैंने पाया तुम्हें फिर से क्यों पाया तुम्हें, पांच साल रो रो के गुजरे ऐसा था सताया तुमने। पाया मैंने पाया तुम्हें फिर से क्यों पाया तुम्हें, ऐसी क्या फूटी थी किस्मत जो दोबारा पाया तुम्हें। अगर आप चीज देखेंगे तो बार बार जब इनसे सवाल पूछे जाते हैं तो ये नारे लगा देते हैं, और जैसा ही यूनिवर्सिटीज का इन्होंने हाल किया हुआ है वो तो आप देख ही रहे हैं, जे एन यू के साथ, जामिया के साथ, ए एम यू के साथ। उस पर यह बात सुनिएगा। नारों की गूंज में है सवाल दबे, जय और श्री साथ में सुन के डर सा लगे। यूनिवर्सिटीज के तुम क्यों हो पीछे पड़े, खुद तो अनपढ़ ही हो क्या हम भी ना पढ़े। चांद तक दोबारा पहुंचे साइंस टेक्नोलॉजी के दम पे, दैव शक्ति से नहीं जीत तुम्हारी नॉलेज की मात बन गई। वो जो आए फिर सत्ता में बाट लग गई, मेरी सारी उम्मीदों की खाट लग गई। वो तुम जो आए फिर सत्ता में बाट लग गई। अपनी मनमानी से बिल है पास करे, जल्दी इन सब का बिल तुम चुकाओगे। चाहे अंधेरा भी है, चाहे अंधेरा भी है, होगी जल्द सुबह नहीं, एक नए संघर्ष की शुरुआत बन गई। ओ तुम जो आए फिर सत्ता में बाट लग गई।